सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग जो प्राचीन पाश्चात्य दर्शन है उसको जानेंगे, जिसे एंशिएंट Western Philosophy भी कहते हैं इसमें। तो ये क्या है और इसका उद्भव, जिससे आप समझ रहे हैं पाश्चात्य पाश्चात्य दर्शन से पश्चिमी देशों का जो दर्शन है उसको हम लोग जानेंगे प्राचीन से। तो थोड़ा समझिए। देखिए, प्राचीन पाश्चात्य चिंतन में प्रयुक्त जो इस्तेमाल किया गया, जो प्रयोग किया गया फिलॉसफी शब्द, वह ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, फिलॉस और सोफिया से। फिलॉस से जो अर्थ होता है, जो तात्पर्य है, उसका अर्थ है प्रेम। फिलॉस का फिलास, इसका तात्पर्य है प्रेम, तथा सोफिया का आशय है विवेक, ज्ञान से है। तो आपको समझ में आ गया, फिलॉस जो शब्द है इसका प्रेम, ठीक है, और सोफिया का अर्थ जो है विवेक, ज्ञान से है। तो व्यवहार में ज्ञान का प्रयोग साधारण अर्थ के साथ साथ वैज्ञानिक संदर्भों में भी किया जाता है। जो विवेक है इसको वैज्ञानिक दृष्टि से भी इसका प्रयोग किया जाता है। पाश्चात्य दर्शन में नॉलेज शब्द का प्रयोग भारतीय दर्शन में प्रयुक्त प्रमा का अर्थ में किया गया है। जैसा आपने देखा होगा जब भारतीय दर्शन पढ़ते थे, प्रमा जो जैसा उसको वैसा ही प्रस्तुत करना, प्रमा यथार्थ ज्ञान जो है प्रमा है, वही पाश्चात्य दर्शन में नॉलेज के रूप में प्रयोग हुआ है। ठीक, इस प्रकार पश्चिम में फिलॉसफी का प्रयोग इसी नॉलेज या विवेक के प्रति बौद्धिक प्रेम के अर्थ में किया गया है। तो जो फिलॉसफी है उसका अर्थ रहा बौद्धिक प्रेम। परंतु पश्चिम में फिलॉसफी की कोई निश्चित परिभाषा नहीं है, मतलब कोई निश्चित नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि प्राचीन काल से लेकर मतलब बीसवीं शताब्दी के अंत तक दार्शनिक चिंतन का स्वरूप और लक्ष्य विभिन्न युगों परिस्थितियों के अनुसार बदलता रहा। जैसी परिस्थिति रही वैसे वैसे उसकी परिभाषाएं भी बदलती रही हैं। इसके परिणाम स्वरूप वहाँ का प्रयोग जो होता है कि जो इसका प्रयोग किया गया है तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल्य मीमांसा, विश्लेषण, द्वितीय क्रम की गवेषणा, निकष मीमांसा आदि के संदर्भ एवं अर्थ में होता रहा है। पाश्चात्य दर्शन का विज्ञान से घनिष्ठ संबंध रहा है। ऐतिहासिक दृष्टि से सभी विज्ञानों का आधार आदि स्रोत दर्शन शास्त्र ही है। जो दर्शन शास्त्र है, दर्शन शास्त्र से ही जितने ही वैज्ञानिक, जितने ही विज्ञान निकले, सब दर्शन शास्त्र से ही निकले। तो जो विज्ञान की जननी इस प्रकार से है वह दर्शन शास्त्र फिलॉसफी ही है।
तथा सभी विज्ञान दर्शन की संतान है, मतलब उत्पन्न हुए, उनके बच्चे हैं, संतान हैं। कौन? विज्ञान। जो विज्ञान है वह दर्शन शास्त्र का एक तरह से बच्चा है, संतान है। क्योंकि आरंभ में किसी विज्ञान का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं था, किंतु ज्ञान के विकास क्रम में धीरे धीरे प्रत्येक विज्ञान अपने मूल आधार दर्शन शास्त्र से पृथक होने लगा और इस प्रकार विभिन्न विज्ञान दर्शन से, जो विज्ञान है दर्शन से स्वतंत्र विधा के रूप में प्रतिष्ठित हो गए। जैसे आपने देखा है कि मनोविज्ञान है तो अनेक प्रकार के जो विज्ञान वैज्ञानिक दृष्टि से बने हुए हैं वे सब के सब दर्शन शास्त्र से ही निकले हुए हैं। आप सिंपल समझ सकते हैं कि पिता होता जब तक बच्चा छोटा है, लेकिन धीरे धीरे वो बड़ा होता तो अलग हो जाता पिता से। वैसे ही जब उनकी एरिया बड़े होने लगे तो धीरे धीरे क्या क्रम बन गया कि विज्ञान अलग अलग, इसे आप देखे होंगे मनोविज्ञान है तो आ, क्या बोलते हैं आपके जीव विज्ञान है तो ये धीरे क्या है अलग होने लगे ना, तो दर्शन से धीरे धीरे क्या हुई इनके अलग होने लगे, क्योंकि इनका एरिया बड़े होने लगा, इस पर रिसर्च होने लगे तो अलग हो गया। लेकिन है किसके? दर्शन से, क्योंकि दर्शन सोचता है ना, अनुभव करता है और उसका प्रयोग विज्ञान में होने लगा। और पाश्चात्य दर्शन जो है वह प्रयोग ही करता है, भौतिकता पर बहुत ज़्यादा इनका बल है। कहते हैं पाश्चात्य दर्शन में परंपरागत एवं स्पष्टीगत चिंतन की अपेक्षा वैज्ञानिक और व्यक्तिगत चिंतन का अधिक महत्व रहा। स्पष्ट है कि जो पाश्चात्य दर्शन है वह चिंतन से ज़्यादा वैज्ञानिक और व्यक्तिगत चिंतन जो होता है उस पर ज़्यादा लोग महत्व देते हैं। वहाँ का दार्शनिक प्रवृत्तियाँ प्रायः दार्शनिकों के व्यक्तिगत पर आश्रित रही है। वहाँ जितने दार्शनिक हुए वे सभी अपने पूर्ववर्ती दार्शनिकों के सिद्धांतों का आलोचनात्मक विश्लेषण कर रहे हैं। जैसे पहले का जो दर्शन हुए हैं पाश्चात्य दर्शन में, उनका जो उनके बाद वाले आ रहे उनका आलोचनात्मक विश्लेषण करते हैं, देखते हैं क्या है इसमें, फिर उससे एक नए सिद्धांत की उत्पत्ति होती है। पाश्चात्य दार्शनिक आपने देखा होगा जी साइकिल, साइकिल से बाईसाइकिल बनी है ना, सब बाईसाइकिल आई तो उसमें मेडिगार्ड ये वो ब्रेक सब लगता है, धीरे धीरे मतलब उसी क्रम में चलता रहा। तो धीरे धीरे सुदृढ़ रूप में आज हम लोग देख रहे हैं ना, बाइक के रूप में स्पीड बनती गई बनती गई बनती, लेकिन शुरू में क्या था, दो गोले लकड़ी का डंडा बैठ के घूमो, वही तो साइकिल थी। बाद में जरूरत पड़ा तो ब्रेक आया। वैसे ही धीरे धीरे विकास होने लगा। विकास के क्रम में धीरे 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 क्या हुआ, उसका स्वरूप बदलता बदलता यहाँ तक आया है। पाश्चात्य दार्शनिक अपनी मौलिकता एवं नवीनता को जितना अधिक महत्व देते हैं उतना किसी परंपरा की स्थिरता को महत्व नहीं देते। इससे स्पष्ट है कि पश्चिम की दार्शनिक विचारधारा में दृष्टि एवं परंपरा की अपेक्षा दार्शनिक विचारधारा में दृष्टि एवं परंपरा की अपेक्षा दृष्टा और मौलिकता को अधिक महत्व दिया गया है।
इसमें ये रहा है। अच्छा, जो पाश्चात्य दर्शन है वह मुख्यतः देखते हैं कितने भागों में बांटा गया, तो कहते हैं कि जो पाश्चात्य दर्शन को तीन भिन्न भागों में विभक्त किया गया है। प्रथम जो है वह ग्रीक, जिसके अंतर्गत प्लेटो एवं अरस्तु को लिया गया है। दूसरा है आधुनिक बुद्धिवाद, जो आधुनिक बुद्धिवाद में जो पाश्चात्य दर्शन शास्त्री आते हैं, फिलोसफर हैं, उनका नाम है डेकार्ट, स्पिनोजा, लाइबनिज। और इसके बाद अनुभववाद, अनुभववाद में जो वैज्ञानिक, जो मतलब दर्शन शास्त्री फिलोसफर हैं, उनका नाम है लॉक, बर्कले, ह्यूम। और तृतीय जो हैं समीक्षावादी आते हैं। जो समीक्षावादी हैं, तो समीक्षावादी में कौन-कौन है? वे हैं कांट और हीगल का नाम मुख्यतः आता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ग्रीक यूनानी है उसमें प्लेटो और अरस्तु का नाम महत्वपूर्ण है। आधुनिक बुद्धिवाद में जो है डेकार्ट, स्पिनोजा, लाइबनिज हैं। अनुभववाद में लॉक, बर्कले, ह्यूम हैं। समीक्षावाद में कांट और हीगल हैं। थोड़ा सा देखते हैं, कहते हैं ज्ञान मीमांसा में ज्ञान के स्रोत, साधन, प्रकार एवं इसकी प्रामाणिकता का अध्ययन किया जाता है, जबकि तत्व मीमांसा में ईश्वर, आत्मा, जगत की उत्पत्ति आदि का अध्ययन किया जाए। जो तत्व मीमांसा है उसमें देखते हैं कि ईश्वर क्या है, आत्मा क्या है, जगत क्या है, इसका कैसे उत्पत्ति हुआ, इस पर ज़्यादा जोर देके इसका अध्ययन किया जाता है। और ज्ञान मीमांसा में समझे ज्ञान का स्रोत कहाँ, ज्ञान कहाँ से प्राप्त होता है, साधन क्या है, इसकी प्रामाणिकता क्या है, इस पर अध्ययन किया जाता है। बुद्धिवाद, तो कहते हैं बुद्धिवाद ज्ञान का अंतिम स्रोत बुद्धि को मानता है। जो बुद्धिवाद होते हैं, बुद्धिवादी, जो इसमें हमने देखा कि जो बुद्धिवाद में है कौन कौन है, आपने देखा ना कि बुद्धिवाद में जो कि तीन, तीन फिलोसफरों का नाम उन्होंने बताया था, जिसमें आपके डेकार्ट, स्पिनोजा और कौन है, लाइबनिज जी हैं। तो ये लोग जो अंतिम स्रोत मानते हैं वे बुद्धि को मानते हैं। जबकि अनुभववाद, अनुभववाद में तीन हैं जिनका नाम है लॉक, बर्कले, ह्यूम। तो अनुभववादी जो हैं अपना समस्त ज्ञान का स्रोत इंद्रिय अनुभव को मानते हैं कि जितने भी ज्ञान हमें प्राप्त होते हैं इंद्रिय अनुभव के द्वारा होता है। समीक्षावाद, जो समीक्षावाद है, समीक्षावाद में दो आपके क्या है दर्शनशास्त्री हैं, कांट और हीगल। तो जो समीक्षावाद है यह दोनों अनुभववाद एवं बुद्धिवाद दोनों का समन्वय करके प्रयास करता है। मतलब कि ज्ञान प्राप्त करने के लिए यह अनुभववाद और बुद्धिवाद दोनों को मिक्स करके ज्ञान को प्राप्त करने की कोशिश करता है। वही का समीक्षावाद, अनुभववाद और बुद्धिवाद दोनों का समन्वय करने का प्रयास करता है कि इन्हीं के द्वारा जो भी ज्ञान प्राप्त होता है वह हमें प्राप्त होता है इन्हीं के द्वारा, बुद्धि और अनुभव के द्वारा ही व्यक्ति को ज्ञान प्राप्त होता है।
तो इस प्रकार से हम लोगों ने आज पाश्चात्य दर्शन के मूल स्रोतों को पढ़ा, जो एंशिएंट फिलोसफी के प्राचीन पाश्चात्य दर्शन है। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।